Hello everyone, this is Shreyas from FoolsDen and 4D Education Hub. Guys देखते हैं आज के न्यूज़पेपर में क्या कुछ मेजर हेडलाइंस थे। एंड जैसा कि न्यूज़पेपर का इंपॉर्टेंस मैं आप सभी को हर सेशन में बताता हूं, कोई भी एस्पिरेंट जो किसी भी एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हो, whether it is law entrances like CLAT हो गया, AILET है, एलसेट है, एमएससीटी है, Hotel Management Entrance exams, दूसरे मेजर यूनिवर्सिटीज नासिर मुंजी, क्राइस्ट यूनिवर्सिटी, सिम्बासिस, इसके अलावा गवर्नमेंट जॉब्स के बारे में अगर हम बात करें तो banking exams like IBPS, SBI, SSC के एग्जाम्स हो गए, रेलवेज के एग्जाम्स हो गए। इन सभी एग्जाम्स में रेलवेज को अगर मैं छोड़ूं तो बाकी सभी एग्जाम्स में English आपका एक बहुत ही बड़ा पोर्शन होता है, एज वेल एज English के साथ साथ आपका Current Affairs हो गया, जीके सेक्शन हो गया, डिस्क्रिप्टिव राइटिंग है, जनरल ग्रुप डिस्कशन है, पर्सनल इंटरव्यू है, इन सभी में आपको इस तरह के सेशंस आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे। एंड मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर इन सेशंस, ये सेशंस आपको पसंद आते हैं तो ज़रूर हमारे वीडियो पे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी इन वीडियोस को शेयर करें। तो चलिएगा स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट होने के पहले मैं बता दूं, आज हम दो आर्टिकल्स डिस्कस करेंगे, दोनों ही आर्टिकल्स। पहला आर्टिकल आपके लोकल गवर्नेंस के कॉन्सेप्ट से, लोकल गवर्नेंस के कॉन्टेक्स्ट से बहुत इंपॉर्टेंट होगा। सेकंड आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे दलित मूवमेंट आज की डेट में कहां पर है, कहां से स्टार्ट हुआ था और आज की डेट में उसकी पोजीशन क्या है, राइट। तो फर्स्ट आर्टिकल जो एक मेंबर ऑफ प्लानिंग कमीशन ने लिखा है, तो वो एक बहुत अच्छा आर्टिकल है आप लोगों के लिए। चलिए पहले हेडलाइंस देखते हैं। Number one, amid overtures to Sachin Pilot, Rajasthan CLP backs Gehlot. ठीक है, राजस्थान में जो पॉलिटिकल क्राइसिस चल रहा है ये आप सभी को पता होगा। राजस्थान में मिनिस्टर्स गलती से बिक ना जाए करके वो उनको फाइव स्टार होटल्स में, रिजॉर्ट में रुकवाया जा रहा है। एनीवेज, तो रिजल्ट जल्दी हमको विद इन अ वीक पता चल जाएगा। Next news is Supreme Court gives ex royals right to manage deities property. ठीक है, एक्स रॉयल्स जो रॉयल फैमिलीज हुआ करते थे, उनके जो खानदानी जो टेम्पल हुआ करते थे, उसको जो डाइटी की प्रॉपर्टी है वो सुप्रीम कोर्ट ने बोला वो प्रॉपर्टी का जो राइट है वो उस रॉयल फैमिली को जाता है। <clears throat> आगे बढ़ते हैं। Will invest ten billion dollar in India says Google chief. Guys, आपके एग्जाम के पर्सपेक्टिव से एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्चुअल है। रिसेंटली हमने देखा था कि our honourable prime minister and Google CEO mister Sundar Pichai दोनों के बीच काफ़ी देर तक लंबी वार्तालाप हुई। तो वहां पे डिसीजन निकला कि गूगल आने वाले समय पे डिजिटल इंडिया को प्रमोट करने के लिए, इकोनॉमी को डिजिटलाइज करने के लिए लगभग टेन बिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा। आगे बढ़ते हैं। One more very important news, Iran drops India from Chabahar rail project, cites funding delay. Bharat ने ईरान को वादा किया था कि चाबहार पोर्ट को डेवलप करने में हम आपका सपोर्ट करेंगे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के साथ साथ जो फंड्स का, जो कैश का क्रंच आया हमारे यहाँ पे, तो ईरान ने इंडिया के प्लान को ड्रॉप किया और वो खुद ही इसको फंडिंग करने की तैयारी कर रहे हैं। Next major news, high CBSE class twelve marks will push up cut offs. कल रिजल्ट आया, आप लोग सभी को पता होगा।
Next news is active Covid, ये कहीं ना कहीं एक अच्छी खबर आ रही है, active Covid 19 cases fall by 30% in Delhi. Next news is Punjab imposes complete ban on public gatherings. आप लोगों को पता भी होगा बहुत सारे स्टेट्स फिर से लॉकडाउन कर रहे हैं, हफ्ते में एक दिन दो दिन इस तरह से लॉकडाउन को फॉलो किया जा रहा है। ऑल राइट, सो आज का पहला article, mister Arun Mehra, member of Planning Commission. The, uh, caption of this article is enabling people to govern them, themselves. Local governance का इंडिया में इंपॉर्टेंस, साथ ही साथ आज की डेट में हम देखते हैं पिछले 400 सालों में पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी डेवलप हुई, प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी डेवलप हुई। पिछले 100 सालों के बारे में अगर हम बात करें तो यूनाइटेड नेशंस जैसी एक बॉडी डेवलप हुई, World Bank, World Trade Organization जैसी बॉडीज डेवलप हुई। सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, स्टेट गवर्नमेंट होता है, लोकल गवर्नमेंट होता है। इतने सारे स्ट्रक्चर्स होने के बावजूद भी पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर में, पब्लिक हेल्थ में इतना खर्चा करने के बावजूद भी यूनाइटेड नेशंस अपने 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स निकालता है। ये सब होने के बावजूद भी वाई द हेल कोविड 19 आते ही ये सारा का सारा स्ट्रक्चर डिस्ट्रेस में आ गया। ये सारे के सारे स्ट्रक्चर में जो गवर्नेंस जितनी एफिशिएंसी से होनी चाहिए थी वो चीजें क्यों नहीं दिख रही है? इस आर्टिकल में हमको उसका जवाब मिलेगा और इसका व्हाट्स द वे आउट ये भी यहां पर हम डिस्कस करेंगे। Next news is another challenge to the Dalit movement. देश के दो बड़े नेता बीजेपी सुप्रीमो मिसेस मायावती और चंद्रशेखर आजाद जो कि भीम आर्मी के नेताजी हैं, मिस्टर जिग्नेश मेवानी, इस तरह के लोगों का नाम आप लोगों ने बहुत सुना होगा। ये इनका जो मोटिव था आज से 30 साल पहले बहुजन समाज पार्टी जब स्टार्ट हुई थी, काशीराम जी ने इसे चालू किया था, किस मोटिव से चालू किया था, लेकिन आज भी ये पार्टीज इनके इसी हक के लिए लड़ रही हैं। तो क्या यहाँ पर मैं इनसे क्वेश्चन पूछ सकता हूं कि आप 30 साल में भी आप इतना इस हद तक नहीं काम कर पाए कि दलितों को उनका हक मिला, या इस चेंजिंग टाइम्स में इस पैंडेमिक के चलते ये पूरा का पूरा दलित का डेफिनेशन ही चेंज हो गया? तो इसको हम डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल में। आगे इसके अलावा जो मेजर न्यूज है, the club of virus deniers, Karnataka एपीवरी, ऑल राइट, ठीक है, ऑल राइट गाइस, तो स्टार्ट करते हैं article number 1, enabling people to govern themselves. With the pandemic showing up flaws in governance institutions, this is a better way for humanity to face new, new challenges. Pandemic showing up flaws in governance institutions. दुनिया भर के जो गवर्नेंस के लिए जो इंस्टीट्यूशंस बनाए गए हैं उस पे पैंडेमिक का जो असर पड़ा है, यहां से एक नया रास्ता निकल सकता है कि ह्यूमैनिटी को आने वाले समय पे किस तरह के चैलेंजेस फेस करने चाहिए। तो आर्टिकल इंट्रोड्यूस करते हैं, मिस्टर मेहरा जी कहते हैं कि गवर्नेंस सिस्टम्स, हर लेवल पे आप ले लीजिए, चाहे वो इंटरनेशनल लेवल पे हो, नेशनल लेवल पे हो, स्टेट लेवल पे हो, लोकल लेवल पे हो, हर जगह का system has been disrupted. System disrupt हो गया, डिस्ट्रक्ट हो गया due to this pandemic COVID nineteen, right. अब इसमें आप जब देख रहे हैं कि बहुत बहुत सारे कई सारे सब सिस्टम्स, सब सिस्टम्स बोले तो बिजनेस एक एरिया है, इंफ्रास्ट्रक्चर एक एरिया है, इकोनॉमी एक एरिया है, पब्लिक हेल्थ केयर एक एरिया है, लॉजिस्टिक्स, बिजनेस, एडमिनिस्ट्रेशन, ये इतने सारे सब सिस्टम्स पे एक साथ पैंडेमिक की मार पड़ी है। इससे बड़ी मुश्किल निकल करके ये आ रही है कि गवर्नमेंट अगर एक सिस्टम को सुधारने जाती है तो दूसरा सिस्टम बैकफायर करता है। जहां हम इतने सारे मेडिकल फैसिलिटीज, इतने सारे कैंप्स चला रहे थे, आरोग्य योजना जैसे कॉन्सेप्ट्स हमने इंप्लीमेंट किया हुआ था, इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चला रहे थे, ट्यूबरकुलोसिस कंट्रोल करने के लिए काम कर रहे थे, मलेरिया, डेंगू जैसे डिजीजेस को कंट्रोल करने के लिए काम कर रहे थे। अब जब सरकार के पास लिमिटेड रिसोर्सेस हैं, लिमिटेड पैसा है, तो पूरा का पूरा पैसा जो है कोविड की तरफ जा रहा है, जिसकी वजह से दूसरे जो डेथ्स हो रहे हैं उसे हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं, right. Second paragraph author start करते हैं, मिसमैच इज एविडेंट. किस तरह के मिसमैच के बारे में बात करें तो पहला स्टेटमेंट इन्होंने लिखा है, human civilization advances with the evolution of better institutions to manage public affairs. लोगों की सभ्यता, किसी भी तरह का सिविलाइजेशन जब बढ़ता जाता है तो पब्लिक अफेयर्स भी बढ़ते जाते हैं, और इन बढ़ते हुए पब्लिक अफेयर्स को मैनेज करने के लिए कई सारे ऑर्गेनाइजेशंस का जन्म होता है। जैसे मैंने शुरू में कहा था, आज से 400 साल पहले अगर आप जाएंगे, 400 साल पहले की अगर हम बात करें तो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी जैसा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था। इन 400 साल में इस कॉन्सेप्ट को इंप्लीमेंट किया गया, इन्वेंट किया गया। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस के बारे में अगर बात हम बात करें तो यूनाइटेड नेशंस है, डब वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है, इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस को समय के साथ पिछले 100 साल के अंदर अंदर ही इसे इन्वेंट किया गया है, राइट। तो यहां पर ये चीजें बताती हैं कि किस तरह से जैसी जैसे सोसाइटी बढ़ती जाती है उसी तरीके से इस तरह के ऑर्गेनाइजेशंस को भी बनाया जाता है। बट सवाल ये उठता है, क्या ये ऑर्गेनाइजेशंस हर तरह के प्रॉब्लम को केटर करने के लिए डिजाइंड है क्या? क्या ये इन ये ऑर्गेनाइजेशंस इतने इक्विप्ड हैं क्या कि किसी भी तरह की प्रॉब्लम, किसी भी तरह की सोसाइटल ऑर्डर में किसी तरह का डिसरप्शन आता है तो वन हैंडेड या सिंगल हैंडेडली उसे कंट्रोल कर ले? इंटरकनेक्टेड इश्यूज, किस तरह के इंटरकनेक्टेड इश्यूज हम लोग सभी ने पढ़ा है, सुना है यूनाइटेड नेशंस के 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, इसको जरूर आप पढ़ेगा, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यूनाइटेड नेशंस यूएनजीए, यूएन जनरल असेंबली ने 2015 में 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को लॉन्च किया था, इंप्लीमेंट किया था और कहा था उन्होंने कि 2030 तक हमें ये सारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स अचीव करने हैं। और वो जो तीनों वो गोल्स थे, 17 गोल्स थे, वो तीन मेजर एरिया से रिलेटेड थे and the areas are environmental, economic and social areas. ठीक है, और ये जो तीनों ही गोल्स हैं, अब ये जो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं, ऑथर कहते हैं कि इन्हें तुरंत एड्रेस करना बहुत जरूरी है क्योंकि एक बहुत बड़ा सिस्टमिक चैलेंज हो चुका है। सिस्टमिक चैलेंज ये इसलिए भी हुआ है क्योंकि ये जो तीनों एरियाज जो आते हैं, एनवायरमेंटल हो गया, इकोनॉमिक हो गया, सोशल एरिया हो गया, ये तीनों एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड है। आप ऐसा नहीं कर सकते कि आप एक पे ज्यादा काम कर रहे हो तो बाकी दोनों पे काम ना कर पाए, आपको तीनों पे पैरेलली ही काम करना पड़ेगा। अच्छा, ऑथर ये भी कहते हैं कि अगर इन एरियाज को, इन सिस्टमिक चैलेंजेस को हमको एड्रेस करना है तो हर एक एरिया के लिए, हर स्पेसिफिक एरिया के लिए हम एक एक्सपर्ट को रिक्रूट कर सकते हैं। सपोज हमने हर एक एरिया के लिए एक एक्सपर्ट को रिक्रूट कर भी लिया, तो भी क्या इस चीज की गारंटी है क्या कि उन्हों वो लोग जो सोल्यूशन बताएंगे वो हर जगह को फिट करेगा? यहां पर जो ऑथर ये क्वेश्चन कर रहे हैं कि हर एरिया को, हर कंट्री की रिक्वायरमेंट, हर स्टेट की रिक्वायरमेंट, हर लोकल कंडीशन, लोकल एरिया की रिक्वायरमेंट डिफरेंट होती है। आप एक तरह के सोल्यूशन को, जिस तरह का सोल्यूशन आप, सिंपल सा एग्जांपल यहां पे ऑथर देते हैं कि जिस तरह का सोल्यूशन आप केरला जैसे स्टेट में लगा सकते हैं, उसी तरह का सोल्यूशन आप टोक्यो के लिए लगा सकते हैं क्या, लद्दाख के लिए लगा सकते हैं क्या? सो ऑथर बेसिकली यहां पर कहना चाहते हैं कि आप किसी भी तरह के सोल्यूशन की बात करें, कोई भी एक्सपर्ट सोल्यूशन दे, एक सोल्यूशन हर जगह के लिए इंप्लीमेंटेबल या कारगर साबित हो ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि आपको लोकली सोचना पड़ेगा कि उधर की क्या रिक्वायरमेंट है। सपोज आपने लोकली वहां के रिक्वायरमेंट भी सोच ली, second thing you have to do is to gain the trust of that local people. उधर के लोगों का ट्रस्ट आपको गेन करना पड़ेगा। A case for local system, यहां पर ऑथर ने एक बहुत ही बेहतरीन लाइन लिखी हुई है, ये आपके डिस्क्रिप्टिव राइटिंग में बहुत काम आ सकती है। The statement is governance of the people must be not only for the people, it must be by the people too. सरकारें जब लोगों को गवर्न करने के लिए, उनके लिए जब पॉलिसीज बनाती हैं, तो यहां पर ऑथर कहते हैं कि ये पॉलिसीज सिर्फ लोगों के लिए ही नहीं, लोगों से आनी चाहिए। मतलब ये यहां पर इस स्टेटमेंट के थ्रू लोकल पार्टिसिपेशन को इंपॉर्टेंस दे रहे हैं। और यहां पर एक बहुत ही बेहतरीन उन्होंने एग्जांपल भी कोट किया है। उन्होंने कहा, कहा कि गांधी जी और उनके जो इकोनॉमिक एडवाइजर्स थे, जैसे मिस्टर जी जेसी कुमारप्पन, इन लोगों ने grass root level, local level पे काफी ज्यादा काम किया था और जो लोकल एंटरप्राइजेस थे उनकी दिक्कतों के लिए उन्होंने सोल्यूशन भी निकाला था, जो काफी चीजों को ऑब्जर्व करके एक्सपेरिमेंटेशन के बाद निकाला हुआ सोल्यूशन था।
आगे वो ये भी कहते हैं कि जो वर्ल्ड की पहले वुमन, देखिएगा ये लाइन, ये फैक्चुअल जरूर याद रखिएगा, Miss Elinor Ostrom, Miss Elinor Ostrom, the first woman to win the Nobel Prize in Economics in 2009, ये आपके आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। She had developed the principles for self-governing communities from research on the ground in many countries including India. उन्होंने एक ऐसा सिस्टम डेवलप किया था, इस तरह की एक थियरी डेवलप करी थी कि जिस जैसे भी आपको डेवलपमेंट चाहिए वो लोकलाइज्ड डेवलपमेंट हो, और उसी के लिए उन्होंने रास्ते बताए थे कि ये कैसे कैसे हम इस तरह का एक सिस्टम क्रिएट कर सकते हैं। अच्छा, एक और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन ये पूछते हैं, बताते हैं कि ये लोकल सिस्टम्स की जो सॉल्यूशंस होते हैं ये बेस्ट सॉल्यूशन होते हैं और इस पर कई सारा साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन भी है। तो यहां पर गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, जब इतने सारे साइंटिफिक एक्सप्लेनेशंस हैं और ये सक्सेसफुल सिस्टम है तो आपको क्या दिक्कत है सिटीजन्स को पावर देने में, devolve this power to the citizens. अच्छा, एक इंडियन एंथ्रोपोलॉजिस्ट की बात माने तो ये कहते हैं कि आ, इनकी मुलाकात एक एंथ्रोपोलॉजिस्ट से हुई थी जिन्होंने जिन्होंने उन्हें एक इंसाइट दिया था, उन्हें एक इंफॉर्मेशन दिया था कि वो लेडी एक ऐसे आईएएस, कई सारे ऐसे आईएएस ऑफिसर से वो मिली है जो उनके कॉलीग्स के मुकाबले ज्यादा सेंसिबल या ज्यादा सेंसिटिव लोग होते हैं towards towards inventing the community based solution. ऐसे आईएएस ऑफिसर्स उस कम्युनिटी बेस्ड, उस कम्युनिटी की जो जो दिक्कतें थी उनके साथ मिलकर के जो ऐसे सॉल्यूशंस पे उन्होंने काम किया, ऐसा सॉल्यूशन निकाला जो उस कम्युनिटी को फिट करता हो। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स के लिए उन्होंने एक बहुत अच्छा शब्द यूज किया, एक बहुत अच्छा कैप्शन दिया है, they are the deliverers of good governance. Government की जो पॉलिसीज है उसे अच्छे तरीके से लोगों तक पहुंचाना ये एक आईएएस ऑफिसर की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। अब अगले टॉपिक में, अगले पैराग्राफ में इन्होंने बताया कि किस तरह से आईएएस ऑफिसर्स का रोल चेंज हुआ है। आईएएस ऑफिसर्स कौन है? They are the deliverers of good governance. अब यहां पर ये ब्रिटिश एरा से आज के एरा को कंपेयर करते हैं। ब्रिटिश एरा के बारे में बात करें, इंडियन सिविल सर्विसेज के बारे में हम जब बात करें तो उस समय जो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती थी वो merely the collection of revenue and maintaining the law and order, ये दो मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटीज हुआ करती थी हमारे ब्यूरोक्रेट्स की। लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद नेहरू जी का एक बहुत बड़ा सपना था और नेहरू जी बिल्कुल मानते थे इस बात को कि अगर हमारे कंट्री को डेवलप करना है तो ब्यूरोक्रेट्स जो है वो हमारे देश के फाउंडेशन है, राइट। फाउंडेशन तो है, बहुत अच्छी बात है, बट यहां पर अब उनकी रोल्स एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज कैसे चेंज हुई? ब्यूरोक्रेट्स के पास मल्टीपल नंबर ऑफ स्कीम्स आने लगे। स्टेट गवर्नमेंट के अलग से स्कीम्स आती है, उनको भी इनको इंप्लीमेंट करना है, सेंट्रल गवर्नमेंट की स्कीम्स आती है, उसे भी उन्हें इंप्लीमेंट करना है। तो अल्टीमेटली उनके जो काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी वो बहुत ज्यादा वाइड हो गई है, राइट। इसी यहां पर एक ये मीटिंग का एक एग्जांपल देते हैं। 2013 के एक आईएएस ऑफिसर का सीएजी के साथ मीटिंग था। वो मीटिंग का मेजर पर्पस ये था कि वहां पर लोग ये डिस्कस कर रहे थे कि भाई इतनी सारी गवर्नमेंट पॉलिसीज आती हैं, स्टिल लोगों तक अगर हम बात करें तो लोगों तक उसका फायदा या कुछ भी हमको चेंज देखने को क्यों नहीं मिल रहा है। तो वहां पे एक आईएएस ऑफिसर ने एक रिपोर्ट प्रेजेंट किया जहां पे उन्होंने बोला कि करंटली मेरे डिस्ट्रिक्ट में अराउंड 300 स्कीम्स आर ऑपरेशनल। इन 300 स्कीम्स में some are implemented, some, some schemes have been developed by the state government and some by the central government. तो इतने सारे स्कीम्स फंक्शनल करने के लिए आप कैसे उम्मीद कर सकते हैं कि एक अकेला इंसान इन स्कीम्स को इंप्लीमेंट कर सकता है? और इनफैक्ट यहां पर एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक ये भी है कि एक लोकलाइज्ड एरिया के पब्लिक को तक नहीं पता होता कि उनके यहाँ कौन-कौन से स्कीम्स रन कर रही हैं। फाइनली आर्टिकल को कंक्लूड करते हुए ऑथर तीन मेजर स्टेट्स का, स्टेट्स के एग्जांपल देते हैं, केरला, ताइवान एंड वियतनाम। इनका ये कहना है और ये रिपोर्ट्स भी हैं कि बाकी के स्टेट्स ने जिस तरह से इस पैंडेमिक को हैंडल किया उससे फार बेटर तरीके से सक्सेसफुल रेशियो, सक्सेस रेशियो बेटर रखते हुए इन तीन, तीन स्टेट्स ने इस पैंडेमिक को कंट्रोल किया है, पैंडेमिक को कंट्रोल किया है। और इसका सबसे बड़ा क्रेडिट, सबसे बड़ा श्रेय जाता है for their, to their local governance structure, localise solution, local, local लोगों की जो रिक्वायरमेंट है, कम्युनिटी बेस्ड जो रिक्वायरमेंट है, उसके हिसाब से उन चीजों पे डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर, इन सभी फैक्टर्स के साथ ये स्टेट्स कई समय से काम कर रही थी। दैट्स वाई आज की डेट में हमको ये देखने मिला कि बाकी सभी जगहों से बहुत अच्छे पोजीशन पर ये स्टेट्स हैं, राइट। तो फाइनली ऑथर इस बात को कहकर के कंट्रोल, कंक्लूड करते हैं कि गवर्नमेंट को इस सिचुएशन को लेकर के एक सीख लेनी चाहिए that how the local governance is important, और जो गवर्नमेंट का जो स्ट्रक्चर होना चाहिए वो बाय द पीपल भी होना चाहिए। लोगों की जो रिक्वायरमेंट हो, कम्युनिटी की जो रिक्वायरमेंट हो, उसके अकॉर्डिंग पॉलिसीज और लोकलाइज्ड पॉलिसीज बनाना ज्यादा बेटर होता है बजाय आप नेशनल लेवल पे जब एक पॉलिसी को इंप्लीमेंट करते हैं तो, राइट। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। Yet another challenge to the Dalit movement. Dalit movement की शुरुआत क्या थी, एजेंडा क्या था, आज की डेट में दलित मूवमेंट क्या चल रहा है, किसको इससे फायदा हुआ, किसको नुकसान हुआ, और अल्टीमेटली जिन लोगों के लिए मूवमेंट चालू किया गया था क्या उन तक ये चीजें पहुंच पाई कि नहीं पहुंच पाई, डिस्कस करते हैं। So this article is written by mister Badri Narayan. ये कहते हैं कि the pandemic, pandemic is forcing us to understand the changing nature of society.
सोसाइटी का नेचर किस तरीके से बदल रहा है। स्पेसिफिकली अगर नॉर्थ इंडिया के बारे में बात करें तो नॉर्थ इंडिया में अलग से दिख रहा है कि मार्जिनलाइजेशन, माइग्रेंट लेबर्स का मार्जिनलाइजेशन, दलित्स का मार्जिनलाइजेशन किस हद तक पहुंच चुका है, ऐसा ये आर्टिकल में बोला जा रहा है। तो आर्टिकल में पहले सेकंड पैराग्राफ में ऑथर कहते हैं कि this pandemic has brought about two important shifts in the political discourse. Political discourse, political debates के बारे में बात करें तो दो मेजर शिफ्ट लाया है, एज वेल एज फोकस भी लाया है। फोकस नंबर वन इन चीजों पर है कि इतने सारे लोग माइग्रेट कर रहे हैं, लोगों की सफरिंग्स, पुअर लेबरर्स की सफरिंग्स। सेकेंड पॉइंट ये है, इन्हीं लोगों के लिए जो पब्लिक हेल्थ सिस्टम है और सेफ्टी है आज जाकर के लोगों के नजर में आ रहा है। चेंजिंग वोकैबुलरी, क्या चेंज हो रहा है, किसकी वोकैबुलरी चेंज हो रही है। रिसेंटली जो कुछ भी हम डिबेट्स देख रहे हैं वो क्लास बेस्ड वोकैबुलरी पे जा रहा है। मतलब यहाँ पे बेसिकली बोलना चाह रहे हैं कास्ट बेस्ड जो डिबेट्स हैं या दलित्स के जो मूवमेंट्स थे वो अचानक कहाँ पे गायब हो गए। दलितों के मूवमेंट के लिए एक बहुत बड़ी पार्टी इंडिया में तैयार हुई थी आज से 30 साल पहले, जिसको लीड करती हैं बी बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो मिस मायावती, या एक और नेताजी जो एक नेता नहीं बोलूंगा मैं आगे, जो एक नेताजी बन चुके हैं मिस्टर चंद्रशेखर आजाद। ये लोग अब कहाँ है दलित्स के राइट को लेकर के? अब ये क्यों नहीं धरना करते हैं दलित्स के राइट को लेकर के? कहाँ ये अचानक गायब हो गए? या, या तो ऐसा हो सकता है कि अपने आप को इस चेंजिंग या शिफ्टिंग इस डायनामिक पॉलिटिक्स में अपनी जगह नहीं दिखा पा रहे, या दलितों के लिए ये आवाज नहीं उठा पा रहे। आगे लिखा हुआ statement, there are a large number of scheduled caste and scheduled tribes among the migrant labourers, but Dalit leaders in North India have not been able to represent their concerns. जब इतना बड़े स्तर पे माइग्रेशन हो रहा था तो इसमें हर कैटेगरी के लोग थे। I am I didn't understand कि ऑथर ने स्पेसिफिकली यही दो कम्युनिटी के लिए क्यों बात करी। एनीवेज, तो इनका मानना है कि schedule caste and schedule tribe community के काफ़ी सारे माइग्रेंट लेबर्स माइग्रेट किए, लेकिन जो लोग इनको रिप्रेजेंट करते हैं, जो इनकी बातों को पार्लियामेंट में सदन में रखते हैं, वो अब कहाँ गायब हो गए। ऑथर कहते हैं कि 1990s में बहुजन मूवमेंट स्टार्ट हुआ था और जिस मूवमेंट की शुरुआत से एक नई पार्टी उभर करके आई जिसका नाम है बहुजन समाज पार्टी, जिन्होंने उत्तर प्रदेश जैसे शहर में राज भी किया और आज की डेट में एक नया नेशनल पार्टी का स्टेटस भी मिला हुआ है। तो ये जो मूवमेंट स्टार्ट हुआ था और पार्टी का जो इमर्जिंग था, ये दोनों ने एक दूसरे को म्यूचुअली सपोर्ट किया। लेकिन ऑथर यहां पर क्वेश्चन करते हैं कि अब कहीं ना कहीं दलित मूवमेंट गायब हो चुका है, अब क्यों ऐसा हमको कहीं पर कहीं इस तरह के स्लोगन्स या इस तरह के डिबेट्स नहीं मिलते जहां पर दलितों के प्रॉब्लम को डिस्कस किया जा रहा हो। सो फाइनली ये कंक्लूड करते हैं कहते हुए कि Dalit movement is constantly facing new challenges.
दलित मूवमेंट जो एक अलग एजेंडा से चालू हुआ था, कॉन्स्टेंटली उसके चैलेंजेस चेंज होते रहते हैं। और सबसे बड़ी सवाल पूछने वाली बात यह है कि इन मूवमेंट्स को जो लोग लीड करते थे, जो लीडर्स थे, वो इस करंट पॉलिटिकल सिनेरियो में क्यों इनकी बातों को सामने नहीं रख पा रहे हैं। बहुत ज़्यादा दलित मूवमेंट में मार्जिनलाइजेशन हुआ है, बहुत सारे दलित्स का मार्जिनलाइज, मार्जिनलाइजेशन हुआ है दूसरे फ्लैग्स में। तो अल्टीमेटली उस मूवमेंट का क्या हुआ जो एक सपने के साथ चालू हुआ था। फाइनली उनके लास्ट वर्ड्स है, Dalit movement has to evolve new social strategies for its expansion in order to keep up with the changing times. Pandemic COVID nineteen के चलते आप ये देख सकते हैं कि बहुत सारा, बहुत सारे इस तरह के जो मूवमेंट्स थे वो कहीं ना कहीं सबसाइड हो गए हैं, राइट। तो यहाँ पर ऑथर फाइनली कहते हैं कि ये दलित मूवमेंट को एक नया चेहरा देना चाहिए, एक इवोल्यूशन होना चाहिए और इन्होंने जिस चीज़ के लिए स्टार्ट किया था वो काम इन्हें आगे कंटिन्यू करना चाहिए with their change plan, change paradigms, right. So that's all for today session guys. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। सो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करूंगा इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। Thank you.